Hello friends, welcome to my YouTube channel Prakash pharmacy. Prakash pharmacy में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं विगोरा टैबलेट के बारे में। तो विगोरा टैबलेट में आपको ये जानकारी आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे इस्तेमाल की जाती है, कितना देर पहले इस्तेमाल की जाती है और विगोरा टैबलेट से संबंधित कुछ जो कॉमन क्वेश्चन होते हैं सभी लोगों का, जो कि हर कोई जानना चाहता है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं कि क्या विगोरा टैबलेट खाने पर इसकी आदत पड़ जाती है। कुछ लोग का प्रश्न ये होता है कि क्या इस विगोरा टैबलेट को हम लेडीज़ को भी खिला सकते हैं। तो आज इन सारी जानकारियों को हम आपके सामने रखने वाले हैं, तो आप बने रहें हमारे साथ बिना वीडियो को स्किप किए। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले विगोरा टैबलेट के बारे में कि विगोरा टैबलेट है क्या। विगोरा टैबलेट जो है 50 mg और 100 mg में आती है। जो साल्ट होता है वो sildenafil citrate होता है, जो कि vigora ब्रांड नेम से ये मार्केट में आपको मिलेगा और जिसे विगोरा टैबलेट को germed कंपनी बनाती है। तो germed कंपनी विगोरा टैबलेट को बनाती है। सबसे पहले जानते हैं विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल किन रोगों में करते हैं, कब करते हैं। तो विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल हम penis erection में करते हैं, अर्थात जिनकी जो है पेनिस अर्थात जिनकी जो लिंग है वो सक्रिय नहीं है, अर्थात उनकी जो लिंग जो है खड़ी नहीं हो पा रही है, तो ऐसी स्थिति में हम विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ में erectile disfunction में भी हम विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। erectile disfunction को हम शॉर्ट में ed भी कहते हैं। तो ed के ट्रीट के लिए हम विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। ed का जो हिंदी अनुवाद है वो नपुंसकता है, अर्थात नपुंसकता में विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। इरेक्टाइल डिसऑर्डर्स में हम विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। इरेक्टाइल डिसऑर्डर्स में जो आपकी पेनिस है वो खड़ी नहीं हो पाती है, या अगर खड़ी होती है तो वो टाइट नहीं रहती है, तो ऐसी स्थिति में हम विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। ओरिजिनली में जो sildenafil citrate को बनाया गया था वो था हाइपरटेंशन को ट्रीट करने के लिए, अर्थात हाई ब्लड प्रेशर को ट्रीट करने के लिए, या जो दिल की बीमारी है जिसे हम एंजाइना पेक्टोरिस कहते हैं, जो कि कार्डियोवैस्कुलर डिजीज है, अर्थात ये एक दिल की बीमारी है या हाई ब्लड प्रेशर, अर्थात जो sildenafil citrate का जो मैन्युफैक्चर हुआ था, सबसे पहले बनाया गया था, वो हाई ब्लड प्रेशर को ट्रीट करने के लिए या दिल की बीमारी को सही करने के लिए इसको बनाया गया था। लेकिन उसमें कुछ विशेष रिस्पांस नहीं उतना अच्छा मिल पाया, लेकिन उससे अच्छा और बेटर रिस्पांस इधर penis erection में इसका मिला, जिससे उसके बाद जो है सबसे ज़्यादा इस्तेमाल penis erection में किया जाने लगा। अब हम जानते हैं कि विगोरा टैबलेट जो है अर्थात sildenafil citrate काम कैसे करता है।
तो sildenafil citrate जो है मेन वो इसका वर्क जो है वो है पेनिस में ब्लड फ्लो को बढ़ा देता है, लिंग में खून का संचार बढ़ जाता है, जिससे कि लिंग की मांसपेशियां जो हैं वो इरेक्ट हो जाती हैं, अर्थात टाइट हो जाती हैं और मोटी हो जाती हैं। अब हम समझते हैं कि विगोरा टैबलेट को हम लेते कैसे हैं और कब लेते हैं। तो विगोरा टैबलेट को हम शुरुआत में अर्थात स्टार्टिंग में हम 50 mg लेते हैं और आ, सेक्स करने से अर्थात संभोग करने से आधे घंटे पहले लेते हैं। आधे घंटे पहले आप नॉर्मल पानी से या दूध से आप ले सकते हैं या गर्म दूध से ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम विगोरा टैबलेट के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में आपको जानकारी दे दें। तो विगोरा टैबलेट को सबसे ज़रूरी बात है कि उन लोगों को नहीं लेना चाहिए जो कि हार्ट के पेशेंट हैं, जिनको हार्ट की कोई दवा चल रही है या आ, कोई लीवर डिजीज़ है उनको, अर्थात लीवर से कोई भी परेशानी है, तो आप sildenafil citrate अर्थात तो विगोरा का टैबलेट विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल न करें। इससे संबंधित अगर आपको किडनी प्रॉब्लम है या किडनी कोई डिजीज़ है तो भी आप विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल न करें। इसके साथ में अगर आपको हार्ट इंजरीज हुई हो कभी, या हार्ट की कभी कोई बीमारी हुई हो या हो या हार्ट से संबंधित कोई दवा चल रही हो, तो आप विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल न करें। या किसी भी तरह की जो लंबे समय से साल दो साल या छः महीने अगर आपको लंबी दवा कोई चलानी हो या चल रही हो, तो ऐसी स्थिति में भी आप विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल न करें। अब कुछ कॉमन प्रश्न हैं जो हर कोई जानना चाहता है या पूछना चाहता है या पूछता है। तो उसमें सबसे पहले जो लोग पूछते हैं कि हम विगोरा टैबलेट को कितना पहले इस्तेमाल करें। तो विगोरा टैबलेट को आप संभोग से आधे घंटे पहले ले सकते हैं, गर्म पानी या दूध के साथ में। इसके साथ में जो कुछ लोग का प्रश्न ये होता है कि क्या इस विगोरा टैबलेट को हम लेडीज़ को भी खिला सकते हैं? तो नहीं, बिल्कुल नहीं, आप विगोरा टैबलेट को किसी लेडीज़ को नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ये नुकसानदायक सिद्ध हो सकता है किसी लेडीज़ के लिए। और एक क्वेश्चन है कि इसका जो है समय कितना होता है, अर्थात इसको खाने के बाद कितना देर तक इसका असर रहता है। तो इसको खाने के बाद अर्थात विगोरा टैबलेट को खाने के बाद जो इसका जो लाइफ टाइम है वो है एक से दो घंटे तक इसका मेन वर्क होता है, मेन असर होता है। लेकिन अगर हम बात करें कितना देर तक इसका असर रहता है तो इसका असर छः घंटे तक लगभग रहता है, छः घंटे से आठ घंटे तक रहता है। कभी-कभी कुछ लोगों को दो से तीन दिन तक थोड़ा बहुत असर इसको देखने को मिलता है, अर्थात थोड़ा बहुत असर दो से तीन दिन तक भी रहता है। और एक प्रश्न है कि उम्र क्या है, अर्थात किस उम्र से के लोग इसे ले सकते हैं। तो 18 वर्ष से ज़्यादा के कोई भी व्यक्ति इसे ले सकता है, जो कि एक स्वस्थ व्यक्ति हो, उसे किसी भी तरह का कोई बीमारी न हो। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं कि क्या विगोरा टैबलेट खाने पर इसकी आदत पड़ जाती है? तो हाँ, ऐसा कुछ एडिक्शन देखा गया है जो कि विगोरा टैबलेट खाने के बाद थोड़ी बहुत, अगर आप कंटिन्यू विगोरा टैबलेट खा रहे हैं तो थोड़ी बहुत इसका एडिक्शन लोगों को फील होता है। और कुछ एडिक्शन ऐसा भी है कि आप अगर 50 एम जी खा रहे हैं तो कुछ दिन बाद आपको 100 एम जी भी खाने पड़ेगी। तो कुछ ऐसे एडिक्शंस आपको दिखाई देते हैं। तो इससे बचने के लिए आप जितना हो सके गैप देकर ही विगोरा टैबलेट का इस्तेमाल करें। विगोरा टैबलेट का साइड इफ़ेक्ट जो है, आपको नोज ब्लीडिंग हो सकती है, अर्थात नाक से आपको ब्लड आ सकते हैं, या आपको ringing bell in the ear, अर्थात आपके कानों में जो है घंटी बजने की आवाज़ सुनाई देगी। तो ये सब कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं। उसके साथ में आपके मुंह पे, आँख, नाक, कान, इन सब पे रेडनेस महसूस होगी, या हल्की फुल्की अगर खुजली या हो रही है तो भी आप विगोरा टैबलेट का साइड इफ़ेक्ट मान सकते हैं। और ये साइड इफ़ेक्ट एक तरह की विगोरा टैबलेट की है। अब कुछ ध्यान देने वाली बात यह भी है कि ध्यान रहे कि विगोरा टैबलेट जो है यह एक कोई परमानेंट इलाज नहीं है, यह एक अल्टरनेट इलाज है, अर्थात कुछ समय के लिए ही इलाज है। अगर आपको ऐसी कुछ समस्याएं ज़्यादा हों या कोई विशेष गंभीर समस्याएं हों तो आप किसी भी सेक्सोलॉजिस्ट से या किसी भी डॉक्टर से आप संपर्क कर सकते हैं इसकी अच्छे बेहतर इलाज के लिए।